हलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक न्यू वीडियो मैं बनाने चाले हो गए छोले की चटपटी मसाले दार सक्षी आपने चोले बहुत तरीके के खाए होंगे लेकिन आप इतने तरीके के छोले जब खाएंगे तो आप वहेंगे कि हां बहुत ज़्यादा तेश्टी बनते है तो ग इसमें डालेंगे ग्लास पानिट एक चुटकी बेकिंग सोटा बेकिंग सोटा नहीं हो तो आप मीठा सोटा भी ले सकते हैं असे चोला बहुत ज़्यादी पक चाता है और इसमें डालेंगे सौद अनुसर नमक इस तरीके से करा पनाएंगे तो चोला के लिए आपको समय न पतापत पना लेंगे और शक्का ऑर कम समय में आपकी सब्ची बनकर तैयार हो जाए appeal अब इसमी लगाएंगे ढकन तीन Similar city और जबा है जबबुक्यों रखाए तो ये खाब विश्मक गई है और आप शूख सेबीगा कर देखिए चामस से कि पर्फेक्ट उगला है या नहीं मतर कैसी उगली है तो यह मैंने दवा दिया पर्फेक्ट उगल गया है आपने एक बार कमेंट में कहा था कि शोला कच्छा है तो अलगी मैंने इसमें 6-7 सीटी लगाई है अब शोला एक दूसरे बतन में रख बलट लेंगे इसी कुकर में बिरुएंगे 5 तमाटर एक दालेंगे तोड़ा सा पानी और लगाएंगे भगण और इसको वाइल कर लेंगे तो इसमें 2 सीटी समतिंग लगाएंगे टख देती हूं गैस पर गैस को याज तक अन कर दिया है और मैंने कुकर रख दिया है दो सीटी के वादिन मिलते हैं जार लेंगे मिक्सी के जार में डालेंगे लैसन अद्रक प्याज सबको मिक्सी में ग्रेंड कर लेंगे ग्रेवी के लिए अद्रक कर लेंगे इसको बंद कर देंगे मिक्सी में पीस लेंगे टमाटर और ग्रेवी के लिए प्याज लैसन अद्रक का पेश्टी तयार कर लेंग के कट कट करती है क हुई करम करेंगे लोकार करने लैसन के डाल सोथन नमक करें ढूख करम करेंगे था बढ़न स्वादन सफना नमक और भुड़ती है खड़े मसाले के लिए इसमें ढाल देंगे एक इलाइची काले कलर की जो होती है जावित्री दो लॉंग इसे का इस टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और जो मैंने यह बेश्ट बना के रखा था यह ढाल देंगे जलाएंगे प्याज को गुलाबी होने तक इसको बूलेंगे तक इसका पच्चा पन थोड़ा सा गतम हो जाएं प्याज का प्याज राई हो रहा है और इसी कटोडी में डालेंगे गरम मसाला दनिया पाउडर दो टीस्पून दाल मिल्च पाउडर तरमर्लिक पॉडर तरमर्लीक कीट्र के पानी यह पीनिये बिलो लखते है तक की प्रिकında मिल्चिंद रहर है और ऒर यह तो रहर है तो खरम शाच्ची में डाहँ है राफ में लाए अपन डालती है और बाश पूलाबी भुल लिया हैा इस तरीके से जादा नहीं बुना नहीं तो जल जाएगा इसका कच्छापन कटम हो गया है अब इसमें जो मैं ने ज़्वाइब रखा था ग्रेवी तो यह रही चकपती मसाले दार ग्रेवी अब इसमें डाल देंगे तमाटर का पेष्ट किया था भी तो फित चलाएंगे नाद घुटाएंगे गर्म मसाला लाच में डालना है इसको अच्छा लेंगे त्यार हो गई है आप इसमें चाहिए तो कश्मीरी लाल मिर्च अब टाप याए तक चिट्टे इधर उदर ना चाहे आपका पत्थर घराब निवहागा तो इस तरीके से इसको टाप यहाए अब जो मैंने छोला वाइल करके रखा था वो इसमें आट का देंगे तगेरा छोला और मतर इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसमें डालने लिए थोड़ा सा जो हाथ में लेंगे और इसको इस तरीके से दवा देंगे थोड़ा सा मैस कर देंगे इससे रसी की ग एक लगज संतिक पानी थोड़ा सचा है सो आप डाल सकते हैं और पानी छोली का जो है निकला हुआ था उची में तो इसी में बलाटे निकालना नहीं है, फेकना नहीं है, क्योंकि टेश्ट उसी में आता है इस तरीके से, तो चलाएंगे जाल दी है क्हाषिज पत्ति का पाने में बहुत ही मीदि अपनी में कमाणा कॉछीया देगा है क्रणा जक्शें के लिए डाल डाल लिए जाले पत्तवी को एक भींख का दॉल्ड है outta का छोले में है तो इस तरीके से बाना एक लाएगी चाव चान लगा डेगी ज्याएजा शोला बहुत पति का पानी क में हब कर दोना लिए मैं आपाला भरवी ज्याए पत्तों ये था रोसे च्छ आपसली की पदी का पानी में दोना है अब उसकी तरहते हैं इस तरह के दोना कितना बढ़िया खिलके आया है अगर तो कश्मेरी कलर आप डाल सकते हैं थोड़ा सा पानी और एट कर देंगे अब इसमें लगा देंगे धकन अब यह इसमें सम्टिंग चार सीटी लगा लेंगे अब चार सीटी लगाने के बाद मिलते हैं जब तक कि आप धनिया है वह काट लीजिए द्धनिया बगरा काट लेंगे धनिया अब चूला बनकर तयार हो गया है इस तरीके से इसको चलाएंगे तबा कर देख लेंगे ती परफेक्ट बनकर तयार हो गया है अब डालेंगे चूला मसाला दर्म मसाला करते है तो रादनिया इसको चलाएंगे तो इस तरीके से आप खाएएगा चूला बनकर देख लिए तो छोला बनकर तयार हो गया है इसलिके से आप ख्रुक्त खाएएगा चूला मसाले दा चूला और आहीं आपको काटक दरल कि दू恁आज है और छोला बन कर तयार हो गया है नेक्स वीडियो में थैंक्यू भाई रादे रादे जैसे किष्णा कुम्नेटी ओप्सन में नया चैनल है जिसमें शॉट सी वीडियो डालती हूं उसमें भी आप चाकर मेरे चनल को देखिएगा सिस्क्वाइब कीजिएगा खाये गर्मा गरम छोला और जाडे में रसी किष्णा रादे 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 जाप आप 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 पुला और दिखा दे मन्सू आजाओ हेलो गैस वेलकम बैक न्यू वीडियो तो गैस मैं बनाने जा रहे हूं पुलाओ पुलाओ बनाने के लिए क्या करेंगे सबसे पहले चावल अच्छी क्वाल्टिका लेंगे और चावल को साफ पर लेंगे और साफ परने के बाद अगर कंकड़ हो इसको निकाल देंगे और इस तरीके से पतला वाला पुलाओ वाला चावल लेना होता है आपको बहुत ही आथानी से मिल जाएका जब आप पजार पानी जाएंगे तो आपको पहेंगे पनसारी वाली दुकान पर तो पुलाओ वाला चावल दे दीजिए तो आपको दे देगा तो यह पर्फट चावल मैंने अपनी कौंटिटी के अंसार आप ले सकते हैं अब इसमें डाल देंगे पानी और पानी दालने के वार सम्तिं इ दोने के बाद ही इसको पुलाओ बनाना है तो मिलते हैं गाइस आदे गंते के बाद तो गाइस चावल को दो दो तीन पानी से अपनाएंगे पुलाओ बनाने के लिए कुकर रखेंगे कुकर गाइस कौन करेंगे इसमें टालेंगे घी शियरा घी इसमें डालेंगे गाइस दो एलायची दो लॉंग और काली मिर्च वाण से छे पेज़ पात चाबल दिया है तो इसमें डाल देंगे ज़िए ku करणा नमक क्षाल रीची एक ती को सुपतार रपकरें. जब आए कि अर्पक्रची जब रहा है इसमें पानी की खुशे पानी की जड़ें, पुलाव अपका नहीं आनए गा, तो इसलिए पानी मैं डाल रही हूं, जो मैंने एक ग्लास पानी लिया है, इसमें डाल देंगे, इस तरीके से चलाएंगे, पानी की इस तरीके से चेक करनी है, जैसे ये चावल है, चावल के उपर कितना पानी है, तो ये चावल है, चावल के उपर, एक अंगल पानी है, तो इतना चावल है और इतना पानी, तो जैसे चावल है चावल के उपर थोड़ा सा पानी होएगा अगर ज़्यादा पानी कर देंगे तो पुलाओ आपका गीला हो जाएगा तो यह कशली जब डालेंगे थे चावल में बिल्कुल पर्फेक्क भीग रही है पानी के थोड़ा सा एक उंगल पानी उपर कॉंटिट कर देखने पानी की क्वांटिति कम रखनी है तो पानी वैसे भी चावल सुक लेता है तो अब मिलते हैं सिक आज आने के बाद रखनी के बाद 10 मिद के बादी कोलना है तो पुलाओ बंकर तयार हो कि आई आप देशकने है कितना बढ़िया लग रहा है इसको चलाएंगे तो पुलाव बन कर तेयार हो के आए आप देखने में और रखाने में तो पहुत ही अच्छा लगेगा इस तरीके से आपको बना सकते हैं और आपको पुलाव की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बाक में जूड़ करते हैं अगर आपने है मेरे चैनल को दीख रहे हैं तो सब्सक्राइ अच्छा बिलाव और छोला और खाएगा और चाड़े का जोड़े और चाड़े में गर्म गर्म छोला बतूरा बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगता है अगर आपको बतूरे की राज़े चाहिए तो कमेंट बाक में रूपताएगा बतूरे की रेसिपी डालेंगे और इस अभागे बाक में पैट आपे जगा-वे डाग बतूरे के विलाएगे छ